पन्नू है खालिस्तानी है उसने धंकी दिये कि मोधी का हम रोर्षो नहीं निकल ले देंगे और मुसल्मानों को एक बर्कल आने की और बढ़काने की कोशिस कर रहा है कुछ दिनों में आपके सूचना मिलेगी पन्नू को किसे ने मार दिया अग्यातने ऐसे अन्नू पन्नू कितने आये कितने चले गए मोधी बहुत बड़ा व्यक्तित्तों है मोधी को ऐसे पीछे जब हादी चलता है तो कुछ दूने भी खाल नहीं पड़ेगा रूसो में और जो वह होगता है दो वह लगने का जवाब नहीं देना है अतंकी के बयान पर य्यास ब्सक्राब करनी के चीज और कुछ नहीं है कोई परकने पाड़ना है योगी जी के रहते हैं कोई समभब नहीं ही हां मंदर बन रहा है हम बहुत खुजए और हम ही पुछ लोगों आप 30 बात पर के हमने नहीं दिया जा रहा है कि निमंत्र वो माँज़ें जो भुरोध करते हैं लगाता राम लिला थे ही नहीं राम्लादा कमेंदर नहीं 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 बनना चाहिए जिन्मोंने इसके खिलाब जो पन्नु है खालिस्तानी है उसने धमकी दिये कि मोधी का हम रोर्षो नहीं निकलने देंगे मुसल्मानों को एक बर्कल आने की और बढ़काने की कोशिस करा है कुछ दिनों में आपके सुचना मिलेगी पन्नु को किसे ने मार दिया अग्यातने ऐसे अन्नु पन्नु कितने आए कितने चले गए मोधी बहुत बड़ा व्यक्तित्तों है मोधी को ऐसे पीछे चलता ना तो कुछ दिनों कोई अग्यात हो रहे हैं पागिस्तान में भारत बिरोदी लोग है उनको ठोक रहे है तो उसका वी नंबर आने वाला है करने कि दमकी देता है तो इस वार मुसलमान को बर्गल आने की उसको सेर की तर्व था है तो उसका अगया तो उसका शेड़ना गलत है निश्यूद रूफ से इतने बड़े व्यक्तितों को इतने बड़े ने रखोगा चेड़ेगा तो क्या होगा सब्सक्राइब करें लिए जो लोग कहते हैं मंदर नहीं बनाएंगे तो जो राम की बात करते हैं लेने की आपशक्ता नहीं है भाज़पा ने काम किया राम मंदरी के लिए राम लिला के लिए तो निश्यत रूप से जनता उनको उसरी देगी और 24 में जैसरी राम होगा इस वारावर स्वामिपरसाद मौर्य धार्मिक भावना को आहत करते हैं सनातनियों पर टिपड़ी करत लेखराज माहर मैं अभी आपने सवाल किया था कि आपको निमंतर आया है क्या हमें निमंतर नहीं आया हम खुद जाकर के एक जनुवरी से 15 जनुवरी तो अभियान चलाने वाले घर गर जाएंगे हम राम भक्तों से निवेदन करेंगे हमारा 500 साल बाद 500 बाद हमारा भवे किजिए आश्रिवाद लीजिए हम घर घर जाएंगे एक जनुवरी से 15 जनुवरी तक हमारा भ्यान है हम घर घर जाएंगे अक्षट जो राम बंदिर से हमारे पास आये हैं हम उनको बाटने का काम करेंगे सभी माता भहनों से सभी से बुज़ूर्गों से चलने का आवान क करेंगे उसी भब्य कारिक्टरम में पन्दू जो खारिस्तानी है वो खलर डालने की कोशिस कर रहा है वो उसने धंकी दिया रोडशो को बाजित करने के देखें ऐसा आप देखेंगे पास्ट में भी देखेंगे ना तो इस तरह के लोग अपने आपको मस्वूर करने के लि किनी दिले की जा रहे है लाम मंदिर बनेगा यह सभी के लिए भारत वास्टियों और मद्नी चाहिए कि भारत में बनेगा तो कहां असर पढ़ने बाला कोई फरक नीम्त कर से निकलेंगे पहुचेंगे कारकम में सामिल होंगे भवकर कारकम होगा कि सफीकर रहाने बाइस त पहले पहले काना जी वो सब अपने आपको मसूर करने के लिए अपने व्यक्तितु को निखारने के लिए ब्यान दे रहे हैं इनके खिडाब और वह जैसे जो लोग सपना देख रहे हैं एक वार कि बावरी बश्चित वहां थी है और रहेगी कयामत तक रहेगी कभी जब आप कि हिंदू मुसल्मान पर एक जो आता है कि तुष्टिकन की राजिती भाश्वा करने जो आरूप लगता है कि तरह मंदिर भव्य बन रहा है लेकि मश्जित का काम अभी तक शूर नहीं हुआ है देखे यह मंदिर निर्मान होगा बनेगा और दूसरा यह है कि यदि आप कॉट का क्या आदेस है क्या नहीं है मादूम है वह उसी हिसाब से अपना काम कर रहे है कोई ना कोई आहत हो रहा है ना कोई बर्गलाने का काम कर रहा को वाले इनको मालूम है और मंदिर जлять मजीद भी बनेगी सब 27 म सामझाव जसे रखने कि है बलिदान दिया है संगर्स किया है इसलिए उनको इसका स्रे मिलना ही चाहिए इसका लाब मिलेगा बहुत सारे लोग है यहां पर कि अब देखे मंदिर और मस्जित दिल में है इसलिए पूजा करने के निए तो दिली काफी है इबादत करने के निए दिली काफी है जनता को जो है वो चाहिए भरपेट भोजन रोजगार और महिंगाई चरम सीमा पर है आज की तारीख है ठीक है मंदिर एक आस्था का इस्तान है होना चाहिए लेकिन अकेले मंदिर के लिए पूरे देश की जनता को बेकूब बनाना यह एक धोका और सलावा है मश्जीत और मंदिर हर किसी के दिल में है जमीन पर हर किसी के घर के पास है हमारे भी घर के पास हमारे घर के पास मंदिर का कोई बहुत हैं हर किसी के घर के पास मंदिर है घर के अंदर मंदिर है जिसके घर के अंदर मंदिर है वह आयुद्या क्यों जाएगा पर्नु खारिस्तानी जो आतंकी है उन्होंने धमकी दिये है कि मोधी का जो रोड़ शो निकल रहा है उसे हम नहीं निकलने देंगे और मुसल्मानों को बरगलाने की कोशिस की है तो क्या आप उनके बहकावे में आएंगे नहीं बिलकुल नहीं आ सकते सरकार से ज़्यादा बड़ा कोई नहीं हो सकता जै कि葉 सरकार की जूख से और उसकी लापरवाई सीचte मोड़ा हैं तो आगर ऐसा कुछ सरकार को लग रहा है तो उस पर शक्ति करें निक्रानी रख हैं और अगर कहीं चूख हो रही है तो सरकार जो है वो बिफल है पन्नु जैसे आतंकी के बयान पर क्या मुसल्मान गौर करेगा नहीं कर सकता है मुसल्मान गौर करेगा अपने हिंदुस्तान के लिए मुसल्मान जो है सन 1965 में पाकिस्तान और हिंदुस्तान की जो जंग हुई थी उसमें हिंदुस्तान के ही मुसल्मान ने जाकर के पाकिस्तान के टैंक उड़ाए थे उसे अपने हिंदुस्तान से प्यारा कुछ नहीं है आज ही अगर किसी भी मुल्क से जंग हो जाए तो सबसे ज्यादा हम लोग आगे आने के लिए तयाद है कि शफीकुर रहमार फिर भी कह रहे हैं कि 22 तारिक को हम वहीं पर बाबरी मस्ज में नमाज पढ़ेगा वो क्यों जाएगा लेगिन वो नेता है उन्हें जाना चाहिए उनसे एक संदेश जाएँ वो नहीं जायेगा लेग Uni the best media गरसे से निकलते ही मस्जित है आप चाहते कि राम मंदिर के निर्मार में जो घाटन कारिक्रम है उसमें राहुल गांदी भी जाएं अख्ली शादव भी जाएं जितना विपक्ष है बड़ चड़के हिस्सा ले सारा टोटल विपक्ष पूरे हिंदुस्तान का उस राम मंदिर के अब हम तो अपनी मस्जित में नमाज पढ़ते हैं लागो याद करते हैं पूरे देश की सुकून और चैन के लिए अल्ला से दुआ करते हैं यह क्या कहना चाहेंगी सर्व कियोकि राम मंदिर का उध्गाटन के तयारिया है भव्व तैयार है राम बगतों के स्वाज़त के जो पण्नू है उसने धमकी दी है मोदि के रोडशु को बाजित करने के लिए ना निकलने देने के लिए और मुसलमानों को बर्गल आने के लिए इसके बारे मुझे कौच जानकारी नहीं को हिंदूस्तान का मुसलमान कई या पको लगता है अभी भी पन्नू यासे आतंकी कि खालिस्तान्य आतंकी की बातों में आएगा जह और वाह सब्सक्राइब एक समाज का संधाय का एक नेतर होता है तो रह आप जाना काल यह मेरा काली यह जाओंगा वाउट बढ़िया यहां हम लोगा सब्सक्राइब कहा हो सकती है आपके बभवाण लेकिन उस रोड़्षो बादित करने के लिए ना निकलने देने के लिए आतंकी खारिस्तानी आतंकी जो पंडु है धमकी दे रहा है यह सब पॉलिटीस बाद छोड़िया राम मंदिर बन रहा है हमारे बगवान है इससे क्या मतलब यह अगर कोई वहां धमकी देता है तो उस योगी जी करा थे रखनें को संबब जाए है ते में अच्छा होगा स्पीस को शममा दो सकते थी किस मज़ी लग रही है जाय ऑच्छी है जी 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 कहां से आला हुआ है encaps आप दो आप जाए इस लोग और उसके कारिक्रम में बाधा डाले की कुशिस कर रहे हैं एक पन्नू खालिस्तानी आतंकी है वो कह रहा है कि हम वहां कारिक्रम नहीं होने देंगे और बादित कर दो क्या होगा जो नहीं हो मुसलमानों को बर्गलाने की कोशिस कर रहा है इतने साल में हुआ क्या तक कभी कुछ कर पाए मुसलमान अगर मुसलमान है तो मुसलमान भाई साथ क्यों देते हैं कि आतकवादी है मुसलमान करते हैं मुसलमान ऐधा कुछ नहीं कर पाएंगे इस सरकार में कुछ नहीं हो पाएगा वंकर कुछ नहीं हो पाएगा लेकिन वोधी का जो श्रेय ले रहा है जो इसी सरकार की देन मानते हैं मंदिर का उद्गार्ण या फिर राम बक्तों की देन मानते दोनों को मानते हैं सब्सक्राइब हमारा नाम है सईद अफजल कहां से रहने वाद यहीं प्रॉपर लखनो लखनो के नवाब नहीं तो नहीं आपको वह ना एक टेग लाइन मिला हुआ है मुस्कुराई आप जी जी शर्माद जी के चाय के दुकान के बाहर घड़े जी क्या क लखनो के बारें लखनो के बारें तो वेरी गुड लखनो इससे अच्छा क्या है लखनो से अच्छा तो कुछ ही नहीं क्या कुछ बदला है लखनो में इससे पहले की सरकार की बात करें वर्तमान योगी सरकार की बात करें बहुत कुछ बदला है जैसे कि तमाम सारी बातें आपको जिसमें लगता है कि फक्र होता है अब रिष्टाचारी तो कम हो गई है यह अच्छा है कि यूपी के महौल में क्या दिखते हैं यूपी महौल बढ़िया जैसे होना चेह इसे है बढ़िया है उसके लिए वो ठीक है वो मंदिर का है तो अपना ठीक है उसका तो फैसला होई गया है जी कुछ लोग अभी भी मुसलमानों को बरगलाने की बढ़काने की कोशिस कर रहा है अब जो है वो ठीक है जो होना हो गया बस अब जैसे मुसलमानों को या मुसलिम समझाय को वह बरगलाने की बढ़काने की कोशिस करते हैं ऐसे नहीं है उनके कहिने सम थोड़ी ना बढ़क जाएंगा ऎसा कुछ नहीं बढ़कने वाले पंणू आतंकी जो खारिस्वारी आतंकी इस ने धंकी दी है आयुध्या कारेक्र में बाधा डालने के लिए मुसलमान को बरगलाने के लिए तो मुसलमान क्या पनू यह से आतंकी की बातों में आएगा बिलकुल नहीं कटाई नहीं लड़ाई जगड़ा तू मैं फिर यह कर फूब फलाना धव्यूम का हमको वही करना है जो हम तंकी का इलाज किया है उसके बारे हमको क्या पता नहीं शुक्रिया